hello दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे YouTube channel MP electrical tech में। दोस्तों आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से हम छः वे MCB box की डीबी ड्रेसिंग कर सकते हैं। दोस्तों video बनाए तो video को लाइक कीजिए और channel को subscribe कीजिए और बेल के आइकन को कीजिए प्रेस ताकि आपको मिल सके हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो दोस्तों आज की इस video में हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह से MCB box फिटिंग की जाती है, कहाँ पे कितने एम्पियर का एमसीबी लगता है और किस तरह से लगाया जाता है, ओरिजिनल एमसीबी कौन सी होती है, अर्थिंग की कनेक्टिविटी हम कैसे करते हैं MCB box में, और साथ ही आपको सिखाया जाएगा कि इन्वर्टर का कनेक्शन किस तरह से किया जाता है MCB box में। दोस्तों आप यदि ये सारी जानकारी जानना चाहते हैं तो video को A to Z full complete watch कीजिए। अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो, सवाल हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए। तो चलिए दोस्तों video शुरू करते हैं। सो गाइस, तो ये है हमारा DB dressing box six way का। दोस्तों इसमें जितनी भी वायरिंग होनी थी हमने सारी वायरिंग कर दी है। अब दोस्तों इसकी हमें ड्रेसिंग करनी है, किस तरह से ड्रेसिंग करी जाती है, किस तरह से एमसीबी लगाई जाती है, आज की इस video में सारी जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों एक सर्किट हमारा ये है, इसमें हमारा बिल्कुल भी लोड नहीं है, सिर्फ हमारा एक फाइव पिन सॉकेट प्लस दो लाइट हैं। इस तरह से यहाँ से होते हुए यानी कि एक होल्डर है और ये सिक्स वे का हमारा बोर्ड लग रहा है। तो इस वाले सर्किट में कोई भी हमारा लोड नहीं है, तो हम इस वाले सर्किट को और एक हमारा दोस्तों ऊपर के लिए मामटी के लिए सर्किट गया है, वहाँ पे भी हमारा कोई भी लोड नहीं है। तो इन दोनों सर्किट को हम टेन एम्पियर के एमसीबी में ऐड करने वाले हैं। जो दोस्तों इनका येलो कलर का वायर है वो फेज वायर है, जो ब्लू कलर का वायर है वो हमारा न्यूट्रल वायर है, और ग्रीन वाला अर्थिंग का है, वाइट वाला इन्वर्टर का है। तो सारी जानकारी आज की इस video में देने वाले हैं कि कैसे इन्वर्टर के कनेक्शन भी की जाते हैं, किस तरह से दोस्तों डीबी ड्रेसिंग की जाती है। ये दोस्तों हमारा रूम का वायरिंग है, जो इससे पिछली video में आपने देखा कि किस तरह से हमने एसी का सर्किट रूम तक पहुंचाया था और स्विच बोर्ड का सर्किट किस तरह से रूम तक पहुंचाया था। तो दोस्तों ये हमारी एसी की वायर है येलो और रेड कलर की, और दोस्तों ये हमारा मेन बोर्ड का वायर है जो पावर प्लग के लिए डाली थी, यानी कि येलो और ब्लू कलर की। और दोस्तों ये इन्वर्टर और अर्थिंग की वायर बाकी है हमारी। तो दोस्तों हमने आपको बताया था उसमें कि एक सर्किट में छः वायर होती हैं, कहीं कहीं पे चार भी होती हैं, जहाँ पे इन्वर्टर सॉरी एसी का सर्किट नहीं डाला जाता है वहाँ पे चार होती हैं। तो दोस्तों ये हमारा दूसरे रूम का सर्किट है जिसमें हमारा सिक्स एम एम का वायर नीचे से आया, यानी कि ग्राउंड फ्लोर से आया है हमारा सिक्स एम एम का वायर, जो कि न्यूट्रल और फेस है। दोस्तों दोनों वायर हमारी रेड कलर की हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पे एक वायर में सेलो टेप लगा के ब्लैक कलर का एक कन लगा लिया है, जिससे हमें इंडिकेट हो जाए कि ये हमारा न्यूट्रल वायर है। और दोस्तों ये जिसकी लास्ट वाले सर्किट की मैं बोल रहा था, ये हमारा वही सर्किट है। तो इस सर्किट को और सबसे पहले वाले सर्किट को हम टेन एम्पियर के एमसीबी में ऐड करेंगे। और दोस्तों जो ऊपर की तरफ ये रेड कलर की वायर दिख रही है दोस्तों, ये हमने पहले से ही फ्यूचर प्लान के लिए सिक्स एम एम का वायर सर्किट का डाल दिया है न्यूट्रल और फेज के लिए, जो कि यहाँ से थर्ड फ्लोर बनाने का ये प्लान बना रहे हैं जिनका ये घर है। तो उसके लिए हम यहाँ से MCB box में इनपुट मेन वायर ले जा सकते हैं इस वाली स्पेयर वायर में। तो कहीं कहीं पर ऐसे स्पेयर वायर आपको डाल के छोड़ देनी चाहिए कि इन फ्यूचर काम आ सके।
दोस्तों जिन सर्किट्स की मैं बात कर रहा था वो ये दोनों सर्किट हैं, तो इनको दोस्तों हम 10 एम्पियर की एमसीबी में ऐड करेंगे। और दोस्तों इनमें से जो एक एक सर्किट है उसको हम 16 एम्पियर में ऐड करेंगे, जिसमें हमारा एसी का सर्किट गया था उसको हम 16 एम्पियर से कनेक्ट करने वाले हैं और बाकी हम 10 एम्पियर से कनेक्ट करने वाले हैं। जो दोस्तों एसी का सर्किट है उसको हम बत्तीस एम्पियर से ऐड करेंगे। तो दोस्तों इस तरह से हम एमसीबी को इस सर, इस वाले सेक्शन से लगाएंगे। सबसे पहले हम डीपी यूज करेंगे तिरसठ का, उसके बाद बत्तीस का एसी के लिए, सोलह का दोस्तों एक रूम के लिए यूज कर रहे हैं और दूसरा ये दोस्तों दूसरे रूम के लिए दस का है। और दोस्तों जिनको सर्किट को मैंने बताया था कि हम दोनों सर्किट को एक में डालने वाले हैं तो वो हम टेन एम्पियर की एमसीबी में ऐड करने वाले हैं। यहाँ पे दोस्तों जो एमसीबी यूज की जा रही है दोस्तों आप देख सकते हैं वो पॉलीकैब कंपनी का यूज कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं किसी भी कंपनी का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, जो डिसेंट क्वालिटी है वही मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पे हम पॉलीकैब का एमसीबी यूज कर रहे हैं जो कि बहुत ही अच्छा है। और इसकी एक बात और है दोस्तों, प्रॉपर इसका जो लग वगैरह बनाए गए हैं प्रॉपर कॉपर का है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों कभी भी आप एमसीबी खरीदें तो लोहे वाला नहीं खरीदें, जीआई कनेक्टर वाला नहीं खरीदें, प्रॉपर कॉपर वाला ही खरीदें। तो दोस्तों ये हमारा बिल्कुल कॉपर का है। अब इसके बाद दोस्तों हम आपको बताएंगे कि किस तरह से हम न्यूट्रल अलग करते हैं, फेज अलग करते हैं, इन्वर्टर अलग करते हैं। तो सारे वायर हमने कर लिए हैं अलग अलग। तो दोस्तों ये हमारा एक इसमें दोस्तों सारे अर्थिंग के वायर हमने एक जगह लूप कर दिए हैं, क्योंकि यहाँ पे अर्थिंग लिंक नहीं है। जो ये MCB box है इसमें अर्थिंग लिंक नहीं दिया है। ये सारे वायर दोस्तों इन्वर्टर के हैं जो कि हमने इस तरह से एक साइड कर लिए हैं। और यहाँ पर दोस्तों जितना भी हमारा न्यूट्रल है वो हमने सभी एक साइड कर लिए हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं एक भी पेच नहीं बचा है, तो इसलिए हमने सारे न्यूट्रल को एक साथ कर लिया है। और यहाँ पे दोस्तों येलो कलर का वायर है वो भी हमारा न्यूट्रल है जो कि एसी के लिए है, क्योंकि एसी का सर्किट में हमारा रेड कलर का और येलो कलर का वायर, तो इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है। दोस्तों यहाँ पे हमने सारे वायर एक साथ कर लिए हैं। दोस्तों जो कुछ वायर हमारे बचे हैं जो कि येलो कलर का, ये आप देख सकते हैं केबल टाई लग रहा है, ये दोनों सर्किट को हम टेन एम्पियर के एमसीबी में डालने वाले हैं। मैंने आपको पहले ही बताया था कि इन दोनों सर्किट्स में हमारा कोई भी लोड नहीं है, सिर्फ बल्ब का लोड है। यहाँ पे दोस्तों ये हमारा देख सकते हैं आप जितने भी हैं सर्किट वायर हैं दोस्तों ये येलो कलर के हैं। दोस्तों ये पावर प्लग और स्विच बोर्ड के लिए वायर हैं। दोस्तों जो रेड कलर का एक सर्किट वायर है दोस्तों वो हमारा एसी का है। और ये हमारा मेन इनपुट लाइन है जो कि नीचे से आया हुआ है, जिसमें टेप लग रहा है दोस्तों वो हमारा न्यूट्रल है, और जिसमें तो टेप नहीं है वो हमारा फेज है। और इस वायर के गेज की बात करूँ तो दोस्तों ये यहाँ पे हमारा सिक्स एम एम का वायर है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो रेड कलर का कुछ इस तरीके से जा रहा है, ये दोस्तों ऊपर की प्लानिंग के लिए है, क्योंकि ये अभी दोस्तों सेकंड फ्लोर है और यहाँ पे दोस्तों थर्ड फ्लोर की प्लानिंग करने वाले हैं, तो इसीलिए यहाँ पे स्पेयर वायर डाल दिया है MCB box तक वायरिंग ले जाने के लिए। तो इस तरह से दोस्तों सारे कनेक्शन हमने कर दिए हैं, क्योंकि यहाँ पे जो वर्क था वो अर्जेंट किया था, जिस घर में हम वायरिंग कर रहे थे वहाँ पे शादी थी, तो इसलिए हमने दोस्तों वीडियो शूट नहीं कर पाए और हमारे पास इतना टाइम भी नहीं था, क्योंकि यहाँ पे जितना भी वर्क किया था हमने अकेले ने किया था, कोई भी हमारा टीम मेंबर नहीं था। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पे हमने जितना भी वायरिंग कर दिया वो सब कर दिया। सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं जो फेज वायर लिया है हमने वो कुछ इस तरह से लिया है, क्योंकि यहाँ पे जो फेज लिंक थी वो नहीं थी, इसलिए हमने यहाँ पे वायरिंग की लूपिंग किया है। और दोस्तों फेज लिंक से अच्छा वायरिंग की लूपिंग होती है, इसलिए हम वायरिंग की लूपिंग ही करते हैं हर जगह। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरह से कुछ इन्वर्टर का कनेक्शन किया जाता है। और इन्वर्टर के जितने भी वायर थे हमने सभी एक साथ लगा के एक पाइप में निकाल दिए हैं।
तो सारे कनेक्शन यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। और दोस्तों इसका जो हम वायरिंग का वीडियो आगे और दिखाने वाले हैं कि किस तरह से हमने यहाँ पे रूम्स में वायरिंग की थी, वो वीडियो भी बहुत जल्दी आने वाली हैं।